Hello welcome back to our channel दोस्तों। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ये लैपटॉप की battery को घर पर रिपेयर कैसे कर सकते हैं, वो भी तीस से चालीस रुपए में। दोस्तों ये जो लैपटॉप की battery होती है वो जो है पूरा तरीक़ा से ख़राब नहीं होता है, इसमें जो है सेल लगा होता है वो जो है कुछ ही ख़राब होता है। दोस्तों इसको हम कई तरीके से इसका उपयोग जो है कर सकते हैं, जैसे इसका पावर बैंक बना सकते हैं या फिर इसी को रिपेयर करके लैपटॉप में दोबारा से लगा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों इसको ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के लिए एक टूल की सहायता से ओपन करते हैं। तो दोस्तों इसको ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद इसमें क्या क्या रहता है और इसको कैसे ठीक करना है वो मैं इस वीडियो में आपको बता दूंगा। दोस्तों इसमें कुछ सेल लगा हुआ है, जैसे इसमें छः सेल लगा है, किसी में तीन सेल लगा रहता है, उसकी एम एच जो है ज़्यादा और कम उसके मात्रा में रहता है। दोस्तों ये जो है पाँच हज़ार एम एच की है, इसमें जो छः सेल लगा है जो करीबन साढ़े बारह सौ के आसपास के हैं। दोस्तों ये दस साढ़े दस वोल्ट का है। तो दोस्तों ये जो है लैपटॉप की battery जो है घर पे रिपेयर कैसे करना है, तो सबसे पहले इसको ओपन कर लेना है और ओपन करने के बाद जो है दोस्तों सेल को हमको चेक कर लेना है कि कौन सा सही है और कौन सा ख़राब हो चुका है। और दोस्तों आपको जो है मार्केट से नए सेल ले आना है और उसको जो है इसमें आपको जैसे जैसे इसमें लगा है सेम टू सेम वैसे ही लगा के इसको फिर से फिट कर देना है। दोस्तों ये सेल जो है सभी जो है ख़राब नहीं होता है, इसको आपको एक एक करके उसको चेक करना पड़ेगा। तो ये दोस्तों इसमें कुछ भी नहीं रहता है, केवल सेल ही रहता है और इसको जो है मार्केट में हमको आसानी से मिल जाता है। ये सेल लेके आप चले जाना दोस्तों किसी भी शॉप में और वहाँ से ये सेल आपको परचेस कर लेना है और उसको जैसे इसमें लगा है सेम टू सेम वैसे इसको सोल्डरिंग कर देना है। तो दोस्तों इससे आपको घर में ही मिल जाएगा लैपटॉप की battery, वो भी कम दामों में। दोस्तों ये जो है अगर आप चाहो तो इसको पावर बैंक की तरह उपयोग कर सकते हो। उसको पावर बैंक कैसे बनाना है ये मैं आपको अगले वीडियो में बता दूंगा, इसके पावर बैंक बनाने के आइडिया कैसे आपको इसको पावर बैंक में कन्वर्ट करना है। दोस्तों साथ ही ये जो आपको ये सेल जो है काफ़ी सस्ते जो है मार्केट में परचेस कर लेना, सस्ते में मिल जाएगा। ये जो इसका जो सर्किट बोर्ड है दोस्तों इसको आपको ध्यान से सोल्डरिंग करना है और साथ ही इसको जो है आप एक पावर बैंक में कैसे कन्वर्ट करना है ये मैं आपको अगली वीडियो में बताऊंगा। चलिए दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।